हेलो बच्चों, हमारा प्रश्न है, जब ग्लास छड़ को सिल्क से रगड़ा जाता है तो ग्लास छड़ द्वारा प्राप्त धनावेश का परिमाण होगा। इसके उत्तर कुछ इस प्रकार ए बी सी डी हैं। चलिए इस प्रश्न को हम हल करते हैं। बच्चों, हमें यहाँ पर दिया गया है कि एक कोई ग्लास छड़ है, ग्लास छड़ मान लेते हैं, और ये सिल्क जो है, इन दोनों को आपस में रगड़ा जाता है। तो अब रगड़ा जा, जाता है तो बच्चों इसमें क्या होता है, कुछ इलेक्ट्रॉन का मान लीजिए ट्रांसफ़र होता है, कुछ इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र होता है। अच्छा चलिए, हमें ये नहीं मालूम कि इलेक्ट्रॉन इसमें से जाता है या इसमें से, यानी हम ये कह सकते हैं इलेक्ट्रॉन का जो है ट्रांसफ़र होता है, इलेक्ट्रॉन का कुछ जो है किसी एक में से ट्रांसफ़र होता है। ये हमारा जो है सिल्क है और ये हमारा जो है ग्लास रॉड है। अब हमसे क्या पूछा है, हमसे अगर इसमें हमसे पूछा है कि ग्लास छड़ पर प्राप्त धनावेश, यानी हमसे यहाँ पर धनावेश एक तरीके से प्रोटॉन हमसे पूछा है, प्रोटॉन का नंबर। तो अब इसमें क्या है हमें कि बच्चों इसमें क्या है, सिल्क में जो है कुछ इलेक्ट्रॉन होंगे और जितने इलेक्ट्रॉन होंगे उतने प्रोटॉन भी होंगे। यानी हम ये बोल सकते हैं हमारा इलेक्ट्रॉन जो होता है ऋणावेशित, जितना ऋणावेशित होंगे उतना धनावेशित भी होंगे। अब क्या है, यहाँ पर भी यही कंडीशन होगा कि जितने ऋणावेशित होंगे उतने धनावेशित भी होंगे। अब यहाँ से इलेक्ट्रॉन कुछ गया, मान लीजिए इसमें गया, इस ग्लास रॉड में या सिल्क से, तो यहाँ पर सिर्फ इलेक्ट्रॉन जो है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन क्या होगा, इलेक्ट्रॉन जो है कम होगा, इलेक्ट्रॉन की संख्या यहाँ पर बढ़ेगी अगर यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएगा। सिमिलरली ऐसे ही अगर ग्लास रॉड से यहाँ पर आ, सिल्क में जाएगा तो इसमें क्या होगा, इलेक्ट्रॉन जो है आपका बढ़ेगा और यहाँ पर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन कम हो जाएगा इस वाले इसमें। तो यानी अगर हम देखें दोनों केस में तो हमारा जो प्रोटॉन की वैल्यू है, यानी धनावेशित, धनावेशित का परिमाण जो है, धनावेशित परिमाण जो है इसमें भी सेम है और इसमें भी सेम है। धनावेशित, ये हम पॉजिटिव के लिए बात कर रहे हैं, धनावेशित के लिए। तो यानी हमारा जो आंसर होगा, यानी दोनों का जो धनावेशित परिमाण है वो सेम नहीं होगा, यानी सिल्क पर आवेश के तुल्य होगा। हमसे पूछा क्या था, ग्लास रॉड का धनावेशित का परि-, परिमाण जो है सिल्क के आवेश के तुल्य होगा। Thank you.